हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब दिल्ली एंसी आर राजस्तान गुजरात और गुवा जैसे राज्यों में जिस तरह से कोवीड अपने पैर पसार रहा है उसके बाद महराश्ट सरकार ने नई गाइडलाइज जारी किया और उसका आज स होना जो है वो शुरू हो गया है मुख्य तोर पर यह सभी राज्यों से जो पैसेंजर महराश्ट की तरफ आ रहा है उन्हें अब अपना कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट लाना जरूरी होगा और उनकी पूरी तरीके से अगर उनके पास यह रिपोर्ट ना हो तो उनकी जा की तरफ से जो भी ट्रेन यहां पर मुंबई पहुच रही है उन सभी पैसेंजर्स की स्क्रीनिंग जो है वो की जा रही है और जिनके पास कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट है 96 अवर्स पहले का उन्हें यहां से जाने दिया जा रहा है हमारे साथ बीमसी के ऑफिसर्स है जो अंदर तकरीबन 500 पैसेंजर्स थे काफी हों के पास आर्टी पीसीर की रिपोर्ट थी यह चुक्के मैसेज हमको कल मिला है तो हमारी दो टीम इदर डेप्यूट की गई है तीन टीम है टेक्निशन्स की और डॉक्टर्स की दो टीम है जो राउंड दो क्लॉक काम करीगी थू तो वो रिपोर्ट चेक करके फिर उनको स्क्रीन करके वापस जाने के लिए बोला है अभी तक जो ट्रेन यहां पर आई है अब तक कितने लोगों को आपको ऐसा लगा कि इनके स्क्रीनिंग करने की ज़रूरत और कितने लोगों का आपने टेस्ट किया है नहीं हम तोटली सा इस तरह की स्टिती जो है वो अलग-अलग स्टेशनों उपर मुंबई में देखने को मिल रही है सरकार यह बात सुनिश्चित करना चाहती है कि जैसे हालात पोस्ट दिवाली डिल्ली एंसियार राजस्तान गुजराच जैसे राज्यों में बेकाबू होते दिख रहे हैं व एरपोर्ट पर भी देखने को मिल रही है और वहाँ पर भी इस तरह के प्रोटोकॉल्स को जो पालन किया जा रहा है अगर आप महराश्टर में आज से दूसरे राज्यों से आना चाहरे है और खास्तोर से दिल्ली एंसियार राजस्तान गुजरात जैसे राज्यों से अगर आगे